Hello guys, you are going to learn for forever. Learn for forever welcomes you. Good morning dear students and respected parents. आज की अपनी math worksheet है जो 6th class की होगी, स्पेसिफिक worksheet no. 2 है। आज 15 September है। बच्चे अपना नाम यहाँ लिखेंगे, यहाँ क्लास टीचर का नाम लिखेंगे। इस worksheet में हम जानेंगे, पढ़ेंगे संख्याओं की जानकारी। जो विभिन्न संख्याएँ होती हैं उनकी जानकारी लेंगे, उनकी समझ बढ़ाएंगे हम, और कुछ जो इससे संबंधित प्रश्न है, तथ्य है, उसको भी देखेंगे। अ, प्रिय विद्यार्थियों, आपने अपने आसपास बहुत सी वस्तुएं देखी होंगी। हाँ, बिल्कुल। क्या यह सभी एक जैसी हैं या इनमें कुछ अंतर है? बिल्कुल अलग-अलग होती हैं। आइए आज संख्याओं की तुलना के बारे में सीखें, ठीक है। इन तीनों बच्चों में से किसकी ऊंचाई सबसे ज़्यादा है? ये तीन विजय, अजय, विजय और राजेश बच्चे हैं, इसमें सबसे ज़्यादा ऊंचाई किसकी है? ऑब्वियसली राजेश की है, दिख रही है। इन तीनों बच्चों में किसकी ऊंचाई सबसे कम है? तो ये सबसे कम है अजय की, ठीक है। इतना हमने समझ लिया। आगे देखते हैं क्या विधि, क्रियाविधि। आइए संख्याओं की तुलना करें। संख्याएं 2438 यानी कि 2438 और 947 की तुलना करें तो ये बड़ी है, ये दो हज़ारों में है, ये संख्या सैकड़ों में है, तो ये छोटी हो गई। इनमें कौन सी संख्या बड़ी है? ऑब्वियसली ये बड़ी है, समझ रहे हैं हम। अब देखिए इसमें इसके बारे में बता रहे हैं, 2438 में 4 अंकों की संख्या है और 947 में 3 अंकों की संख्या है। इसमें देखिए, इसमें 3 है ना, 1 2 3 संख्या, इसमें 1 2 3 4 संख्याएं हैं, ठीक है। इसलिए ये वाली संख्या 2438 बड़ी है क्योंकि इसमें इसके अंक 947 से ज़्यादा है, ठीक है। ये हम समझ रहे हैं। उत्तर बड़ी संख्या ये वाली है हमारी, ठीक है, ये हम समझ गए। नोट, ज़्यादा अंकों वाली संख्या हमेशा कम अंकों की वाली संख्या से बड़ी होगी, ठीक है। ज़्यादा अंकों वाली संख्या छोटी अंकों वाली संख्या से बड़ी होगी, ये तो हमें भी पता है, है ना। चलिए आगे करते हैं। यदि अंकों की संख्या समान हो तो, जैसे मान लीजिए ये भी 4 हैं और ये भी 4 हैं, तो 4 अंकों की संख्याएं हैं दोनों। उत्तर देखते हैं, 4 अंकों की संख्याओं में हज़ार के अंक की तुलना करेंगे तो 4 अंकों में जो संख्या होंगी ना, तो देखिए नीचे से गिनते हैं हम, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, 4 हो गए ना। तो हज़ार की जो संख्या है सबसे ऊपर वाली, ये 6000 है और ये 7000 है। अब आप ही बताइए कि 6 और 7 में कौन बड़ा है? तो 7 ऐसे होता है, 7 बड़ा है 6 से। जो ये साइन होता है ना, इसका मुंह जिधर को होगा, जैसे इसका मुंह इधर को है तो इधर को ये देगा। कब देगा? जब इधर बड़ा होगा। तो जो बड़ा होगा वो ज़्यादा फैला होगा, ये ध्यान रखिएगा। और जो दे रहा होगा उसका मुंह पतला होगा, है ना। इस तरीके से देते हैं। क्योंकि 7 बड़ा है 6 से, इसलिए 7852 बड़ा है सात हज़ार छः, छः हज़ार सात सौ अट्ठानवे से, इससे बड़ा है, ठीक है, क्लियर है।
आगे देखते हैं, यदि हज़ार का अंक समान हो तब, यदि हज़ार का अंक समान हो तो दोनों बराबर हो जाएंगे हज़ार के लेवल पे, लेकिन फिर नीचे जब उतरेंगे तो जो सैकड़े वाली लाइन है सात, यहाँ देखिए यहाँ आठ है सैकड़े पे, यहाँ सात है, तो फिर हम इससे तुलना करेंगे, इसमें देखेंगे कौन ज़्यादा है कौन कम है। देखिए यहाँ छः हज़ार और चार, छः हज़ार चार सौ नवासी दो संख्या है, यहाँ भी हज़ार पे छः है और यहाँ भी हज़ार पे छः है, लेकिन सैकड़े पे यहाँ नौ है और यहाँ चार है, तो नौ बड़ा हुआ चार बड़ा हुआ। अब हम सैकड़े से तुलना कर लेंगे, ऑब्वियसली नौ बड़ा हुआ, तो यहाँ पे दिखा दिया है कि नौ छः हज़ार नौ सौ अठहत्तर बड़ा है। ठीक है, यदि अंकों की संख्या समान हो तो बाईं तरफ से अंकों की तुलना करें। बाईं तरफ से मतलब होता है उल्टे हाथ से, इस तरफ से। ठीक है, इधर से अंकों की संख्या समान हो तो नीचे देखते चले जाएंगे, इकाई पे और सॉरी मतलब हज़ार वाले पे, सैकड़े वाले पे, या फिर दहाई पे, या फिर इकाई पे, जहाँ भी जो संख्या बड़ी पाई जाएगी, अगर बराबर आप बराबर है तो बराबर बराबर चलता रहेगा, कोई दिक्कत नहीं, अभी हम नहीं बता पाएंगे। लेकिन जैसे ही पता लगा कि ये वाली बड़ी है और ये वाली छोटी है, तो जो बड़ी वाली होगी वो बड़ी संख्या हो जाएगी, चाहे वो इकाई पे हो, दहाई पे हो, सैकड़े पे हो या हज़ार पे हो। समझ रहे हैं? बूझो तो जाने, ये वाला करते हैं एक बार। संख्याओं की तुलना करते हुए रिक्त स्थान पर उचित चिन्ह लगाइए। अब ये बताना है कौन सी बड़ी है। जैसे मैंने आपको बताया, जो बड़ा होता है उसका मुंह खुला होता है और जिधर देते हैं हम उधर पतला होता है। तो ये बड़ी है, नौ बड़ी है ना पाँच से, नौ हज़ार पाँच सौ, नौ पाँच सौ अट्ठावन से पाँच छः सौ अड़सठ, तो ऐसे हो जाएगा। ठीक है, फिर इधर ये बड़ी है तो इसमें भी ऐसे हो जाएगा। इधर फाइव जीरो नाइन है, इधर फाइव नाइन जीरो है, यानी कि पाँच सौ नौ है और पाँच सौ नब्बे है। तो यहाँ देखिएगा एक सैकड़े पे तो दोनों बराबर है, दहाई पे यहाँ जीरो है तो जीरो तो कुछ नहीं हुआ, और यहाँ पे दहाई पे नौ है तो ये नौ बड़ा हो गया ना जीरो से, तो यहाँ पे इस तरीके से बदल जाएगा। ठीक है, फिर इधर देखिए छः सौ तिरासी, इधर छः सौ तिरासी, तो यहाँ बराबर का निशान लगेगा। ठीक है, कर लेंगे। ये देखिए एक बार, निम्नलिखित संख्याओं की तुलना करें और आरोही व अवरोही क्रम में लगाएं। आरोही क्रम मतलब होता है नीचे की तरफ घटते क्रम में, और अवरोही क्रम मतलब बढ़ते क्रम में, इस तरीके से। तो आरोही क्रम में लगाएंगे, सबसे बड़ा कौन सा है, ये है, सबसे पहला इसको लगाएंगे। इनको बोलते हैं इंक्रीजिंग ऑर्डर और डिक्रीजिंग ऑर्डर। ठीक है, तो आरोही क्रम मतलब होता है बढ़ते बढ़ते में जो बढ़ रहे हैं ना। और जैसे सबसे बड़ा कौन सा है आरोही क्रम बढ़ते ऑर्डर में, तो सबसे छोटा लेंगे तब ना बढ़ते हुए चलेंगे, सबसे छोटा ये ले लेंगे, पिचासी आ जाएगा यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे पिचासी आ जाएगा, फिर आ जाएगा छः सौ पिचासी ये वाला। ठीक है, और उसके बाद आ जाएगा, ये इंक्रीजिंग ऑर्डर है। आरोही मतलब होता है आगे बढ़ना, जैसे पर्वतारोहण, पर्वत आरोहण बोलते हैं ना, पर्वत पे ऊपर की तरफ चलना, तो इसलिए आरोही से याद रखिए पर्वत आरोही।
पिचासी देखा हमने, छः सौ पिचासी देखा, छः सौ पचानवे देखा, और अब यहाँ हम करेंगे, यहाँ पे ये वाला आ जाएगा, तीन दो पाँच है तो ये आ जाएगा चार हज़ार आठ सौ, ये वाला यहाँ आ जाएगा और ये वाला यहाँ आ जाएगा। <clears throat> अब इसी को उल्टा कर देंगे तो सबसे पहले यहाँ पे ये आ जाएगा, ठीक है, फिर ये आ जाएगा, फिर ये आ जाएगा, फिर ये आ जाएगा यहाँ, और फिर पिचासी सबसे नीचे। तो ये है बच्चों आपकी worksheet. आई होप मेरे साथ पढ़ के आपको अच्छा लगा होगा, आपकी समझ बढ़ेगी उम्मीद करता हूँ। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, हम आगे ऐसे ही पढ़ते रहेंगे। So thanks for now students, take care, stay safe.